Welcome back to my channel. I am Dr. Meena, practice in Pune, Maharashtra since more than 12 years.
video का Topic
है री रूट कैनाल। जी हाँ, अगर आपके दांत में दर्द हो after the root canal treatment तो आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। कई बार क्या होता है, पेशेंट रूट कैनाल करा देता है एंड उसके बाद उसको दोबारा से पेन, इन्फेक्शन या सेंसिटिविटी होता है, तो उसके मन में डाउट आता है कि अब क्या किया जाए। तो आज की वीडियो में हम ये सारी बातें डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस होते हैं एंड साथ ही साथ मैं आपको एक पेशेंट का डेमोन्स्ट्रेशन देने वाली हूँ कि so let's start the video. सबसे पहले हम बात करते हैं कि री रूट कैनाल कराने की ज़रूरत क्यों होती है और री रूट कैनाल होता क्या। तो re root canal again root canal treatment करना, तो इसकी ज़रूरत तब पड़ती है जब आपका रूट कैनाल ट्रीटमेंट फेल हो गया हो, यानी कि अगर आपके दांत में पेन है after the root canal treatment, sensitivity है या फिर पस फॉर्मेशन बन गया है, साइनस ओपनिंग हो गई है, यानी कि उसमें स्वेलिंग हो गई है, तो उस टाइम पे पेशेंट को री रूट कैनाल कराने के लिए हम सजेस्ट करते हैं। तो ऐसा ही एक केस मेरे पास आया है, आज मैं आपको वो सारी वीडियो दिखाने वाली हूँ कि हमने उसका क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन दिया है। आ, ये पेशेंट है, इन्होंने रूट कैनाल ट्रीटमेंट कहीं और से कराया था एंड साथ ही साथ इन्होंने उस दांत में जिरकोनिया कैप लगाई थी, तो जो कि उनके पेशेंट की जो कंप्लेन थी, उनके उनके पेन है, पस बन गया है, पस मसूड़ों से बाहर निकल रहा है। तो जब हमने एक्सरे लेके देखा तो कम्प्लीटली केस था कि रूट कैनाल की ट्रीटमेंट उनका फेल हो गया है। अब बात करते हैं इनमें हमने क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन दिए। इनको मोस्टली मैं जनरली 99% पेशेंट्स को रिकमेंड करती हूँ कि दांत सेव किया जाए, यानी कि रूट कैनाल किया जाए। वन परसेंट ऐसे केसेस होते हैं जिनमें दांत बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है, तो उसमें हम दांत को निकालना ही पड़ता है। बट इनके एक्सरे में हमको ऐसा दिखा कि इनके दांत को हम सेव कर सकते हैं, तो हमने इनका ट्रीटमेंट ऑप्शन बनाया है कि इनको री रूट कैनाल किया जाए। लेकिन इनके दांत में जिरकोनिया कैप लगी थी जो कि मुझे दिखने में ठीक थी, तो मैंने सजेस्ट किया कि री रूट कैनाल करने के लिए हम कैप को नहीं निकालेंगे, इवन कैप के थ्रू ही री रूट कैनाल करेंगे। पेशेंट ने जब कहीं पे रूट कैनाल कराया था तो रूट कैनाल का पेमेंट के साथ साथ उन्होंने जिरकोनिया कैप की भी पेमेंट की थी। तो अगर हम दोबारा से री रूट कैनाल करते हैं और जिरकोनिया कैप को निकालते हैं तो again has to pay for the zirconia crown also. So उनका जो डबल खर्चा था वो हमने बचाने की कोशिश की है। हमने क्या किया है कि री रूट कैनाल किया है but through the zirconia cap. तो जैसे कि आप ये वीडियो में देख रहे हैं, पेशेंट के जब आया था तो उनकी इस तरीके से स्वेलिंग थी, पस फॉर्मेशन था, बहुत ज़्यादा था, पेशेंट को पेन भी था। लेकिन अगर मैं आपको बाद की वीडियो दिखाऊं, एक हफ्ते बाद की, तो इनकी कम्प्लीटली कोई भी स्वेलिंग नहीं है, कोई भी इनको पस फॉर्मेशन नहीं है, कोई भी इनको पेन नहीं है। फर्स्ट विजिट में ही कम हो गया था। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं री रूट कैनाल ट्रीटमेंट। तो जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमने क्राउन के थ्रू होल करके अंदर दांत में गए हैं, तो करके अंदर उसके अंदर होल करके अंदर गए हैं, दांत के अंदर गए हैं एंड अंदर से कैनाल्स को अच्छे से क्लीन किए। सिंगल विजिट में नहीं पॉसिबल था क्योंकि फर्स्ट विजिट में हमें जो अंदर इन्फेक्टेड मटेरियल होता है उसको निकालना पड़ता है, वो इन्फेक्शन क्लीन करना पड़ता है एंड उसके बाद उसमें मटेरियल डालना पड़ता है।
मेडिसिन डालने के बाद हमने दांत को कम्प्लीटली क्लोज़ किया फॉर वन वीक। एक हफ्ते के लिए हमने दांत कम्प्लीटली क्लोज़ किया। जब एक हफ्ते बाद पेशेंट आया तो जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो तो कम्प्लीटली स्वेलिंग गायब थी, कुछ भी पेशेंट को फील नहीं हो रहा था, कोई पेन नहीं था। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि इसी दांत में इनके इतना ज़्यादा पेन रहा होगा, इतना पस फॉर्मेशन रहा होगा। इस इस विजिट में हमने रूट कैनाल कंप्लीट किया। अगर एक्सरे में देख रही हूँ पेशेंट के तो बहुत ही अच्छे से दिख रहा है आपको कि इनकी जो एसेसरी कैनाल्स थी वो सारी फिल हो गई है जहाँ से इन्फेक्शन आया है। कैनाल ट्रीटमेंट हमने फिनिश किया है। तो अगर आप भी घबरा रहे हो कि आपके दांतों में भी रूट कैनाल फेल हो गया है और आप डर रहे हो कि कहीं अब दांत निकालना तो नहीं पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप उस दांत को दोबारा चांस दे सकते हो, री रूट कैनाल करके आप उसको सेव कर सकते हो। तो ये वीडियो यहीं तक था। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। If you like my video don't forget to share and subscribe it. Thank you so much for watching my video.